Dubey sir, our legal expert. मुद्दा है रामदेव जी का, पर क्या रामदेव जी अकेले हैं जिनके ऊपर ये ताना, जिनको एक मोहरा बनाया जा रहा है बड़ी गेम में, गेम कुछ और है। Sir, a very warm welcome on the show. Let's get started sir. Ji sir.
देखिए, है क्या कि भारत में फार्मा इंडस्ट्री और भारत में आईएमए, अब ये केस तो आईएमए का है साफ तौर से, इनका एक बड़ा गेम है। और बड़ा गेम ये है कि भारत की फार्मा इंडस्ट्री को कैसे रिटेन किया जाए, और वो फार्मा इंडस्ट्री सब इंग्लिश मेडिसिन्स की है। हमारे यहाँ की जो आयुर्वेद है, जिसको traditional medicines World Health Organization WHO कहता है, वो ट्रेडिशनल मेडिसिन्स या फिर मैं कहूँ आयुर्वेद, वो पक्का इलाज करते हैं और वो बहुत सस्ता इलाज रहता है। जबकि ये सारा चक्कर चक्रव्यूह बन चुका है हमारे देश में। अब इस चक्रव्यूह के बावजूद कैसे उसको सपोर्टेज किया जाए, कैसे उसको डाउन किया जाए, तो इस समय उसके अग्रज के रूप में तो बाबा रामदेव ही हैं, क्योंकि इसको दोबारा रिन्यूवेट करने का श्रेय अगर किसी को जाता है आज के समय पर पिछले 100 साल में, तो वो बाबा रामदेव को जाता है। आप कभी ध्यान दीजिएगा कि भारत में भारत को गुलाम बनाने के लिए कई तरह की गुलामियां होती हैं। भारत को गुलाम बनाने के लिए आक्रांता जब हमला करते थे तो वो सीधे किसी बड़े मंदिर पर हमला करते थे। सोमनाथ पर हमला करेंगे, अयोध्या पर हमला करेंगे, मतलब बड़े मंदिर पर जिस पे पूरे देश की आस्था हो। उसका कारण था कि अगर बड़े मंदिर पे वो गिराने में सफल हो गए तो एक बहुत बड़ी पॉपुलेशन है जो हिम्मत हारने लगेगी, और हिम्मत हारने लगेगी का मतलब है कि फिर उनकी अधीनता स्वीकार करने लगेगी। तो उनका मानना था कि भारत में लोग जिस प्रकार से भगवान को या आध्यात्मिक केंद्र हैं जहां कहीं भी, और उनसे भारत गवर्न होता है, तो वो आध्यात्मिक केंद्र पर हमला हो जाए। इकोनॉमी पर बात करेंगे तो इकोनॉमी के मामले में भी वो जो जहां आपकी निष्ठा है उस पर हमला हो जाए। अब आप एक इकोनॉमी का ही एक पार्ट है जिसमें फार्मा इंडस्ट्रीज रहती हैं। फार्मा इंडस्ट्री इस समय विश्व की हम पहली इंडस्ट्री बन चुके हैं, जर्मनी को पीछे छोड़ चुके हैं कोरोना के टाइम पर। और इतना बड़ा मकड़ जाल उस पर हो चुका है हमारे देश में कि संभालना मुश्किल है। अभी होली से 2 दिन पहले CCPM 2024 जारी किया है डिपार्टमेंट ऑफ मेडिसिन ने। CCPM कहा है civil code of pharma for pharma marketing. Civil code for pharma marketing pass करने का केंद्र का जो उद्देश्य था वो सीधा सीधा ये है कि ये जो डॉक्टरों को भी मालूम नहीं है वो जिस मकड़ जाल में फंस चुके हैं उससे बाहर कैसे निकालें।
तो सीसी उन्होंने रेगुलेशन बनाया है कि फार्मा कंपनियां कितना दे सकती हैं, कितना उनको मदद कर सकती हैं, कितना पैसा निकाल सकती हैं, डॉक्टरों के लिए कितनी फैसिलिटी दे सकती हैं, सैंपल भी देने हैं तो कितने देने हैं, आपका बजट अगर डॉक्टरों के लिए निकालेंगे तो कितना बजट निकालेंगे। मेरा मानना है कि वो उन्होंने CCPM जारी जरूर कर दिया है, लेकिन अभी डॉक्टर्स और ये फार्मा फिर उसका दूसरा कुछ ना कुछ तरीका निकाल ही लेंगे वो पैसा लेने का, क्योंकि <coughs> फार्मा इंडस्ट्री कैसी है जिसमें मार्जिन 300-300 400-400% होता है, कुछ का तो मार्जिन 1000% है, यानी कि 10 रुपए की दवा और 100 रुपए की बिकती है। है क्या? और उसको ऐसे देखना चाहिए कि ये जो जन औषधालय केंद्र खोले हैं केंद्र सरकार ने, जन औषधालय केंद्रों में कोई दवा 10 रुपए की मिलती है और वो दवा एक ब्रांड के नाम से लोगों तो 100 रुपए की मिलती है, तो आप सोचो 900% का खेल है। 10 रुपए मेडिसिन का खर्चा और वो 10 रुपए के जो जन औषधालय बेच रहा है वो भी मार्जिन ले ही रहे होंगे, बनाने वाला भी मार्जिन ले रहा होगा और बेचने वाला भी ले रहा होगा। अब ये जो 90 रुपए का बीच का गेम है, ये 90 रुपए जाते कहाँ हैं आखिर? तो हमारे देश में फार्मा इंडस्ट्री खूब फल फूल रही है। अब उसका अगर कोई इलाज सही से, और भारत वालों का विश्वास कहाँ है, आप देखो मेडिसिन्स को एक्सप्लोर करने के समय भारत वालों का विश्वास है कहाँ आखिर? हमारे देश में आज भी 95% लोग घर में इलाज करते हैं, डॉक्टर के पास नहीं जाते। घर में इलाज से मतलब है पेट में दर्द है तो कोई ना मेथी खा लो, कि वो अजवाइन खा लो, कि अभी वो कहेगा कि ये कुछ और खा लो, तो हम यही इलाज करते हैं। आज भी रूरल एरिया में मेडिसिन मेडिकल डॉक्टर नहीं है तो वो वहाँ लोग ज़्यादा स्वस्थ हैं और वो इलाज वहीं करते हैं। जब गंभीर कोई बीमारी होती तो शहर के पास जाते हैं, मतलब जब लगता है कि नहीं ये अनकंट्रोलेबल है तो शहर के पास जाते हैं। आज भी भारतवर्ष में जो बच्चों की डिलीवरी होती है उसमें बड़ा परसेंटेज गांव में प्ले होता है, अस्पताल नहीं जाते। शहरों में तो जाते हैं, गांव में है ही नहीं, तो अस्पताल जाने का 2, 3, 4 घंटा लगेगा, तो कहाँ कर पाएंगे। तो क्या है कि इसको समझने के लिए हमको इसकी पूरा बैकग्राउंड समझना होगा। अब मैं आपको उसका बैकग्राउंड बताता हूं कि आखिर इसका बैकग्राउंड क्या है। है क्या, कि जैसे शुगर है, मैं एक डॉक्टर का इंटरव्यू सुन रहा था, शुगर है, अब शुगर कैसे पता लगेगी, तो हम ब्लड टेस्ट करते हैं। अब ब्लड टेस्ट का पूरा इक्विपमेंट मार्केट में है, इंडिविजुअली आप चेक कर सकते हैं, बहुत कुछ तरीके हैं ब्लड टेस्ट करने के। तो हम ब्लड टेस्ट करते हैं। अब ब्लड में शुगर निकल आई और शुगर का क्राइटेरिया जो WHO का है उससे बहुत लो भारत में रखा हुआ है। तो जब WHO के फॉर्मूले से भी हम डाउन है, इसका मतलब है हम शुगर किसी को डिक्लेयर करते हैं जबरदस्ती की आपको शुगर है। और शुगर चेक करने का तरीका हमारे पास केवल ब्लड है, जबकि शुगर की बीमारी, डायबिटीज जिसको कहते हैं, वो बीमारी अगर होगी तो पेनक्रियास में गड़बड़ होना चाहिए। लेकिन भारतवर्ष में पेनक्रियास का टेस्ट ही नहीं होता, इंसुलिन टेस्ट ही नहीं होता। आपको 1 लाख डॉक्टरों में कोई 1-2 डॉक्टर ऐसा मिल जाएगा जो इंसुलिन चेक करवाता है, क्योंकि डायबिटीज का सीधा संबंध इंसुलिन से है। इंसुलिन अगर नहीं बन रही है तो हम कहते हैं कि डायबिटीज है, नहीं तो दूसरा शब्द आजकल इस्तेमाल होता है इंसुलिन रेजिस्टेंस। इंसुलिन रेजिस्टेंस का मतलब यह है कि इंसुलिन तो बन रही है लेकिन सेल लिमिटेड इंसुलिन ले रहा है, और हमने उसको दवा दे दी ऐसी कि जो ब्लड शुगर को कम कर दे। ब्लड शुगर को कम करने वाली दवा जैसी हमने दी बॉडी में, और ब्लड शुगर के लिए इंसुलिन ऑलरेडी अवेलेबल है बॉडी में, तो वो ब्लड शुगर की दवा कहीं ना कहीं लीवर को इफेक्ट करती है, और लीवर को अगर उसने इफेक्ट किया तो ये मानकर चलिए कि वो फिर बीमार होना शुरू हो जाता है, क्योंकि बॉडी का डॉक्टर खुद में लीवर है। लीवर ऐसा कहा जाता है 11 से 12 हजार एंजाइम क्रिएट करता है, और इतने एंजाइम निकालता है बॉडी में, जहां जिस चीज की एंजाइम की जरूरत होती है उसको बनाता है। कहीं अगर ग्लूकोज की जरूरत होगी बॉडी में तो लीवर बनाएगा। अब हमने ग्लूकोज मारने की दवा ले ली और लीवर ग्लूकोज बढ़ाएगा और ज्यादा, क्योंकि उसको लग रहा है कि ग्लूकोज की कहीं जरूरत है, तो उसने बढ़ा दिया। और हमने जब ग्लूकोज मारा तो वो लीवर पर ओवर प्रेशर आ गया और लीवर जाना शुरू हो गया। तो क्या किया हमारे यहाँ के डॉक्टर्स ने, या डॉक्टर्स की गलती नहीं है, ये वो फार्मा कंपनियां जो कि एमआर भेजती हैं डॉक्टर के पास और डॉक्टर को एजुकेट करती हैं।
को एजुकेट करती हैं गलत तरीके से। अब डॉक्टर को गलत चीजें सब बता दी गई तो डॉक्टर क्या करेगा, वो मेडिसिन लिखना शुरू कर देता है। अब वो डॉक्टर ने मेडिसिन लिखनी शुरू कर दी, उसका एडवर्स इफेक्ट हुआ, तो हुआ कि साहब वो जो उसने मेडिसिन फार्मा कंपनी ने बताई थी कि साहब शुगर बढ़े तो ये ऐसा होता है, इसमें ये चीज, इसमें वो चीज, इसमें ये इंसॉल्युबल है, वो सारा उसने बता दिया डिटेल। और जैसे ही वो उसने खाया तो बॉडी ने और ज्यादा लीवर पर जोर डाला क्योंकि उसको और ज्यादा चीजें चाहिए थी। परिणाम ये निकला कि वो मेडिसिन कहीं ना कहीं बॉडी के दूसरे हिस्से पर इफेक्ट दिया, तो वो हार्ट का पेशेंट हो गया, वो बीपी का पेशेंट हो गया, वो लंग्स का पेशेंट हो गया, उसकी किडनियों में समस्या आ गई, मतलब कहीं ना कहीं बॉडी में समस्या आनी शुरू हो गई। अब तो डॉक्टर साहब की, अब तो फार्मा कंपनी के और सामान बिकेगा क्योंकि अब तो बीमारी शुरू हो गई। तो आप सोचिए कि कोई रॉन्ग टेक्नोलॉजी बताकर हमारे शरीर को उसने खराब किया और खराब करके अब दूसरी दवा देना शुरू कर दिया। अब इससे सब कुछ चलेगा। अच्छा, ऑपरेट करना पड़ेगा तो नर्सिंग होम में एडमिट करना पड़ेगा, आप सोचो कि उसको ओटी में ले जाना पड़ेगा। ओटी की जो मशीनरी है वो कौन बनाएगा? वो भी यही लोग बनाएंगे। उसकी पढ़ाई कौन करवाएगा? वो भी यही लोग करवाएंगे। नई चीजें विकसित की जिस पर R&D कहते हैं, उन्होंने की और ये चीजें निकाल के रखी, उसके लिए डॉक्टर्स को कौन एजुकेट करेगा? वही करेंगे। मशीन बनाने के लिए फैक्ट्रियां लगाएगा तो कौन लगाएगा? तो आप सोचिए कि एक व्यक्ति को रॉन्ग टेक्नोलॉजी देकर, और उसका कारण था हमारे डॉक्टर को रॉन्ग टेक्नोलॉजी बताकर उसने पूरे शरीर को खराब कर दिया, और अब वो कहता है मल्टी ऑर्गन फेल्योर हो गया। आप सोचो कि हमारे यहाँ ये कहा जाता है साहब शुगर थी मर गए। ये आज से 20-25 साल पहले तो कहीं दिखता नहीं था, बहुत माइनर किसी को दिखता था। ये जो मल्टी ऑर्गन फेलियर है, मुझे याद है मैं बचपन में था तो मल्टी ऑर्गन फेलियर बात ही नहीं सुनी, कभी सुनने में नहीं आया कि मल्टी ऑर्गन फेलियर हो गया। कोई एक आध केस आ गया तो आ गया। फिर उन्होंने कहा कि साहब अब हार्ट अटैक बहुत ज्यादा हो रहे हैं, तो पहले एक आध केस हार्ट अटैक का आता था, अब तो तमाम, मतलब उसका कोई भरोसा ही नहीं है, मोहल्ले से कौन कब निकल कर चला जाएगा। ब्रेन हेमरेज हो गया, बीपी बढ़ गया। ये बीमारियां आने का कारण तो ये बताया जा रहा है कि साहब ये फास्ट फूड आ गए और ये आ गए, ये ठीक है कि वो सब उसका कारण है, लेकिन ऐसा तो नहीं है कहीं इलाज गलत हो रहा है जिसकी वजह से ऐसा हो रहा है। अब अगर आप ट्रेडिशनल मेडिसिन पर आएंगे, ये मैंने एक सामान्य सी बात बताई क्योंकि ब्लड शुगर बॉडी में बढ़ा है तो ये संभव है कि हमने इंटेक ज्यादा ले लिया, ब्लड ज्यादा ले लिया, वो शुगर ज्यादा ले लिया हो, तो जिसकी वजह से खून में ब्लड निकला और उसके आधार पर आइडेंटिफाई हो गया। अगर 2-3 दिन थोड़ा सा परहेज करें तो वो डाउन हो जाएगा अपने आप। जो ग्लूकोज रेजिस्टेंस या इंसुलिन रेजिस्टेंस की बीमारी है वो थोड़ी मतलब वो नॉर्मल हो जाएगी। इंसुलिन रेजिस्टेंस कहते हैं जब सेल के अंदर जहां भोजन पाता है वहां उसने ग्लूकोज तो डाल दिया और लेकिन इंसुलिन नहीं जा पा रही। क्यों? क्योंकि उसने सेल बंद कर ली ग्लूकोज है ओवर होने की वजह से। अब इंसुलिन बाहर रह गई, तो अभी वो जब कंज्यूम जब तक नहीं कर लेगा तब तक नहीं खोलेगा। और हमने उसको इंसुलिन या कुछ और ऐसा दे दिया जिससे ब्लड शुगर मारी जाए, और उधर लीवर ब्लड शुगर तैयार कर रहा था क्योंकि उसको जरूरत थी कहीं ना कहीं बॉडी का दूसरा अंग कहीं खराब, तो हम बीमारी तो पहचान नहीं पाए और हम ब्लड शुगर डाउन करने पर लग गए और मालूम पड़ा कि वो ऐसे ही वो कहता है ब्रेन हेमरेज हो गया, हार्ट अटैक हो गया। तो भाई गाय का देसी घी खाने वाले लोग, हमारी बॉडी में उसने क्या किया कि पूरा फैट गायब कर दिया। अब डॉक्टर ने कहा साहब फैट से होता है ये सब, अब फैट उसने पूरा गायब कर दिया, कहा फैट लेना ही नहीं है। यहां तक कि नेचुरल वेजिटेबल में जो फैट था वो भी निकाल दिया, सरसों से फैट निकाल दिया, जो नेचुरली सूरजमुखी हमको मिलती है उससे फैट निकाल दिया, और उसको उसने कह दिया ये रिफाइंड है, मतलब फैट पूरी बॉडी में जाना ही बंद हो गया। तो आप सोचिए कि तीन भोजन के तीन चीजें बॉडी को चाहिए हैं, ग्लूकोज चाहिए है, फैट चाहिए है, कार्बोहाइड्रेट चाहिए, इनके बगैर बॉडी चल नहीं सकती। अब उसने ग्लूकोज बिल्कुल देना बंद कर दिया, फैट देना बिल्कुल बंद कर दिया, अब बचा कार्बोहाइड्रेट जो हमने खाया, उसने उस कार्बोहाइड्रेट से उसने फैट भी बनाया, उस कार्बोहाइड्रेट से उसने ग्लूकोज भी निकाला, और लीवर को भी छोड़ना पड़ा क्योंकि बॉडी में उसकी कमी है, तो लीवर बस्ट हो गया, बीमार पूरा का पूरा हो गया। अगर फैट दिया जाता तो नसें, ऐसा कहते हैं कि नसें थोड़ी चिकनी हो जाती हैं, अगर कोई पार्टिकल बॉडी में बनता है ब्लड में तो वो कहीं रुकता नहीं है। हार्ट अटैक की बीमारी जनरली नहीं होती वैसे, क्योंकि उसमें फैट जो है, जो फैट होना चाहिए नेचुरल फैट, वो उसकी बॉडी में था। तो हमने ये भी है कि हमने अननेचुरल फैट लेना शुरू कर दिया, वेजिटेबल ऑयल, हमने दुनिया भर के फास्ट फूड लेने शुरू कर दिए, तो हमने बीमारी खा ली और इलाज में भी बीमारी वो पकड़ ही नहीं पाया, उसने वो खाना ही बंद कर दिया, बिल्कुल बंद कर दिया कि ये नहीं, तो वो बीमार हो गया। अब इन सबका जो इलाज है वो अगर कोई आयुर्वेदाचार्य होगा तो वो नब्ज पकड़ कर देख लेगा, वो चार सरकमस्टांसेस बॉडी पर जो होते हैं, आंख के सरकमस्टांस, मुंह के सरकमस्टांस, बॉडी ये जो स्किन है, स्किन पर, पैरों पर, हाथों पर, वो दिखने लगता है कि आखिर ये इनको हो सकता है। अब वो दिखने लगा हो सकता है तो उसके आधार पर आयुर्वेद चलता है, वो नाड़ी के आधार पर आयुर्वेद चलता है, वो जो सिम्टम्स हैं उनके आधार पर आयुर्वेद चलता है। आयुर्वेद के पास उसके जड़ का इलाज था। अब आयुर्वेद ले लीजिए या फिर मैं कहूँ कि होम्योपैथ ले लीजिए, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि इंग्लिश मेडिसिन का इलाज गलत है, इंग्लिश मेडिसिन का इलाज है, लेकिन वो डायग्नोज तो सही हो। जब डायग्नोज ही सही नहीं होगा तो मालूम पड़ा कि वो कुछ गलत होने लगा। अब जिस कंपनी ने ये बताया था कि फैट बिल्कुल बंद कर दो, वो कंपनी हार्ट की दवा बनाती है। जिस कंपनी ने ये बताया था कि ग्लूकोज बिल्कुल बंद कर दो, वो ग्लूकोज वो शुगर की दवा बनाती है। जिस कंपनी ने आपका फैट और ग्लूकोज खत्म कर दिया बॉडी में, वो लीवर की दवा बनाती है।
तो आप वो फल फूल रही है, इंडस्ट्री फल फूल रही है। अब अगर उसका पक्का इलाज आयुर्वेद के पास हो जाएगा तो ये इंडस्ट्री तो बढ़ ही नहीं सकती और ये इंडस्ट्री पर बैन लगेगा। इस इंडस्ट्री में आईएमए बैठा हुआ है। आईएमए एक प्राइवेट संस्था है जो अंग्रेजों ने चलाई थी, और ऐसा भी कहते हैं कि हिंदुस्तान के जो लोग अस्पतालों में, उसमें जेलों में बंद हुआ करते थे, उनका इलाज करने के लिए बनी थी, और ऐसी एसोसिएशन, कुछ ऐसी बहुत सारी कहानियां हैं। आईएमए इस बात की शिकायत करता है कि हमारे जो फार्मा इंडस्ट्री है या जो इंग्लिश मेडिसिन है उसके खिलाफ यह भ्रामक प्रचार कर रहे हैं। अब भ्रामक प्रचार में कोर्ट में चली जाती है बात। कोर्ट कहता है कि तुम गारंटी कैसे ले सकते हो। अब वो गारंटी कोर्ट नहीं ले सकता तो आगे फिर कहानी शुरू होती है कि तुम गारंटी ले सकते और ये पूर्ण रूप से कुछ क्यूरेबल नहीं है। अब एलोपैथी मानता है क्यूरेबल है ही नहीं, और जो पूरा बाबा रामदेव के खिलाफ पिटीशन का आधार है वो आधार ये है कि आपने पूर्ण रूप से स्वस्थ कर देंगे ऐसा कैसे कह दिया। पल भर का विश्वास नहीं, अगले पल क्या हो जाए, आप कहते हो हम सही कर देंगे, और आप सही करने के नाम से अपनी मेडिसिन बेच रहे हैं, आप सही करने के नाम से अपना प्रोडक्ट बेच रहे हैं। अरे भाई, किसी को मोरल भी सही, डॉक्टर भी कहता है ना हम सही कर देंगे चिंता मत करो। डॉक्टर को मालूम है कि व्यक्ति मर जाएगा, लेकिन फिर भी वो कहता है तुम चिंता बिल्कुल मत करो, मैं बिल्कुल ठीक कर दूंगा तुमको। अब इसका सेक्शन 93 आईपीसी में जिक्र है। भाई ये जो हुआ ये अपराध है कि नहीं है? सवाल ये है कि बाबा रामदेव ने जो कहा वो अपराध है कि नहीं है। तो सेक्शन 93 ऑफ आईपीसी ये कहता है कि communication in good faith is not a crime, communication in good faith is a defence. Communication है जो पेशेंट को वो सांत्वना दे रहा है कि तुम चिंता मत करो, तुम बिल्कुल ठीक हो जाओगे, मेरे पास उसका उपाय है, तुमको बिल्कुल ठीक कर देंगे। और ऐसा भी कहा गया है कि कोई डॉक्टर मेडिसिन से ठीक नहीं करता जब तक उसको पूर्ण रूप से विश्वास ना हो कि डॉक्टर मुझे ठीक कर लेगा। तो वो अपराध, अगर ये कम्युनिकेशन अगर गुड फेथ में किया जाए तो वो अपराध नहीं हो सकता, वो डिफेंस होता है। हार्ट के पेशेंट की हार्ट की सर्जरी करने से पहले डॉक्टर अगर उसको विश्वास दिलाता है कि मैं तुमको ठीक कर दूंगा और सर्जरी में व्यक्ति की मृत्यु हो जाती तो ये अपराध है कि नहीं है? ये सवाल है आज की तारीख में कोर्ट में।
कि भाई आप ये प्रॉमिस कैसे कर दिया तुमने कि हम ठीक कर देंगे, प्रॉमिस के चक्कर में उसने ऑपरेशन करवा लिया और ऑपरेशन में वो मर गया, तो ये तो अपराध है, तुमने झूठ बोला, झूठ बोलकर ऑपरेट कर दिया, पैसे कमाए। ये सवाल खड़ा हो रहा है। तो क्या सभी डॉक्टर्स को जो किसी भी तरह की प्रैक्टिस करने वाला हो, देश में ये कोई कोड है जिसमें ये कहा जाएगा कि स्वस्थ करने का वचन नहीं देना है तुमको, दे नहीं सकते, स्वस्थ कहने के नाम पर अगर दवा दे दी और वो मर गया तो तुम क्रिमिनल हो जाओगे, ये कल्पेबल होमिसाइड है, इस पर सेक्शन 304 का मुकदमा होगा। भाई ऐसा नहीं होता। तो क्या है कि बाबा रामदेव के पास ऐसे हजारों इलस्ट्रेशन भी हैं। वो खड़ा होकर कहते हैं कि भाई ये लाइलाज बीमारी थे और ये 20 लोग खड़े हैं, देखो जिनको मैंने सही किया। वो 20 आदमियों की पहले की मेडिकल हिस्ट्री और बाद की मेडिकल हिस्ट्री प्रेजेंट कर रहे हैं सबको कि भाई ये इनकी मेडिकल हिस्ट्री है। जब ये मेडिकल हिस्ट्री है और ये पता है कि मेडिकल हिस्ट्री और ये व्यक्ति क्योर हो रहा है, तो आपको एविडेंस बेस्ड रिसर्च किसको कहते हैं? भाई एलोपैथिक की जो मेन मूल जड़ है वो है एविडेंस बेस्ड रिसर्च। केंद्र सरकार भी हमारी कहती है कि भाई कोई भी विधा हो उस पर एविडेंस बेस्ड रिसर्च करिए। बाबा रामदेव जी ने अपनी लेबोरेटरी खोली हुई है करोड़ों रुपए की, उस लेबोरेटरी में वो उसका इलाज करते हैं, उसकी R&D करते हैं, फिर वो इलाज करते हैं, व्यक्ति को सही सलामत खड़ा कर देते हैं। <coughs> तो बाबा रामदेव कोई भी बात जब भी कहते हैं योगा करवाते समय, तो व्यक्ति सामने खड़ा होता है जो कहता है कि मेरा इलाज हुआ इससे, उसकी अपनी मेडिकल हिस्ट्री उसके पास होती है। तो उसमें जब वो ये प्रॉमिस करते हैं कि ये देखो इनको मैंने सही कर लिया है, आप लोगों को भी अगर इस तरह की बीमारी है तो इसको सही किया जा सकता है। ये सेक्शन 93 में एग्जेम्प्टेड है आईपीसी में, लेकिन अब आईएमए पीछे पड़ गया, लॉबी पीछे पड़ गई, फार्मा लॉबी पीछे पड़ गई, एफएमसीजी पीछे पड़ गई। तो जब पीछे पड़ गई क्योंकि इनको सबको नुकसान हो रहा है। अब सभी लोग अगर बाबा रामदेव की वो 2 रुपए की गोली खाकर ठीक हो जाएंगे तो ये 20,000 का इलाज कौन कराएगा? ये तो डॉक्टर सब पैदल हो जाएंगे, पूरी इंडस्ट्री बस्ट हो जाएगी। ये आज की समस्या है और इसको कोर्ट को एड्रेस किया गया है। मुझे लगता है कि वो अभी मिसगाइडेड है। अभी वो सही से बाबा रामदेव जी ने पहले भी जब कंटेम्प्ट की प्रोसीडिंग शुरू की थी और बाबा रामदेव जी से कहा था कि आप स्टेटमेंट नहीं देंगे, तो उन्होंने केवल एक स्टेटमेंट दिया था कि मैं अदालत आना चाहता हूं और मैं सारे एविडेंस के साथ आना चाहता हूं, मैं आपको एविडेंस दिखाऊंगा, मुझे अवसर दीजिए, जो कह रहे हो कि मेरा भ्रामक स्टेटमेंट है उसका मैं एविडेंस दूंगा।
उनके पेपर सबमिट करूंगा। अब वो उस लाइन पे तो कोई मामला चला नहीं, सीधा कंटेम्प्ट की प्रोसीडिंग शुरू हो गई कि मैंने तुमसे कहा था कि तुम बोलोगे नहीं, फिर भी बोल दिए, तो ये कंटेम्प्ट हो गया। अब वो कंटेम्प्ट के बाद ये हो गया कि भाई दोनों लोग अदालत में हाजिर हो। न्यायालय का एक सिंपल सिस्टम हम लोग मानकर चलते हैं कि अगर अनकंडीशनल अपॉलॉजी कर दी जाए तो कोर्ट कहता है भविष्य में मत करना, अभी तो ठीक है हम कर देते हैं। ये आपने देखा होगा कि बहुत सारे मामलों में जो कंटेम्प्ट की प्रोसीडिंग चलती है तो प्रशांत भूषण ने नहीं माना तो 1 रुपए का कंटेम्प्ट लगा दिया गया था कि कंटेम्प्ट तो कंटेम्प्ट है, 1 रुपए का कंटेम्प्ट लगा देते हैं। तो कंटेम्प्ट वाले मामलों में जनरली 100 में 95% जब तक कोई गंभीर समस्या ना खड़ी हो जाए तब तक अगर अनकंडीशनल अपॉलजी कर देते हैं और उसके बाद आप कोर्ट के सामने कोर्ट को फेस करते हैं तो फिर कोर्ट सुनता है। इस चीज को थोड़ा सा समझने की जरूरत पड़ती है। सपोज मेरे खिलाफ कंटेम्प्ट की प्रोसीडिंग चली, कंटेम्प्ट की प्रोसीडिंग इस बात की चली कि मैंने कोर्ट के खिलाफ कुछ कह दिया, मैंने जस्टिस में बाधा पहुंचाई। अब मैंने कहा कि मैंने बाधा नहीं पहुंचाई, मेरी बात सुन लो। तो कंटेम्प्ट की प्रोसीडिंग अगर चल गई है तो हम अपने क्लाइंट से ये कहेंगे कि आप कोर्ट के सामने अनकंडीशनल अपॉलजी करो, फिर उसके बाद हम आपकी बात कहेंगे, क्योंकि कोर्ट का दिमाग कम से कम वहां से हट जाए कि तुम मेरी बात मानना ही नहीं चाहते तो सुने क्या। अब मुझे अपनी बात सुनानी है तो हम कोर्ट को कहते हैं कि साहब हम अनकंडीशनल माफी मांग रहे हैं, अब हमें अदालत में प्रेजेंट होने का अवसर दीजिए। बाबा रामदेव जी ने अनकंडीशनल अपॉलजी फाइल कर दी थी। आज कोर्ट ने यह कहा कि वो रिकॉर्ड पर नहीं है, वो अपॉलजी रिकॉर्ड पर नहीं आ पाई। ये बहुत बार ऐसा होता है कि कोर्ट में हम फाइल कर देते हैं, नीचे सेक्शन या ऑफिस में वो फंस जाती है, कोर्ट की फाइल में वो प्रेजेंट वो नहीं सबमिट हो पाती। तो कोर्ट के सामने बात गई, कोर्ट के सामने उनके वकील ने कहा कि साहब हमने अपॉलजी कर ली है, तो उन्होंने कहा रिकॉर्ड पर दिखाओ, रिकॉर्ड पर थी नहीं, रिकॉर्ड पर नहीं थी मतलब अगली नेक्स्ट डेट डालेंगे और जब रिकॉर्ड पर आएगी तब उस पर बात करेंगे। तो अभी रिकॉर्ड पर नहीं है ऐसा मानकर या ऐसा देखकर आज उसका डिस्पोजल नहीं हुआ। अब उसको किस तरह से प्रेजेंट किया जाएगा, जो फार्मा कंपनियां हैं, देखिए आप शाम तक ऐसा प्रेजेंट कर देंगे कि बाबा रामदेव को माफी नहीं और बाबा रामदेव के खिलाफ कंटेम्प्ट चलता रहेगा, अगली तारीख पे एक अवसर और देंगे और ये सब तरह की ड्रामेबाजी चलेगी कि अगर आप गलत नहीं थे तो आपने अपॉलजी क्यों कर दी, आप गलत नहीं थे तो आपने ऐसा क्यों कर दिया, जबकि ये कोर्ट की एक सामान्य प्रोसीडिंग का हिस्सा है कि हम कोर्ट के सामने माफी मांगकर तब अपनी बात कहते हैं और हम कहते हैं मिलॉर्ड हम आपकी बात मानेंगे और आपके लिए हमारे मन में कोई ऐसी बात नहीं थी, और अगर आपको ऐसा कुछ लगता है या कोई बात ऐसी की तो उसके लिए मैं बिना कंडीशन के माफी मांगता हूं।
और फिर अब इस केस में मैं प्रेजेंट होकर अपनी बात आपको बताता हूं। तो जो बाबा रामदेव की फाइल है वो फाइल तो तब चलेगी, जो उनके एविडेंस है वो एविडेंस तब चलेंगे जब अपॉलजी हो जाएगी, स्वीकार हो जाएगी। तो अपॉलजी अभी रिकॉर्ड पे नहीं थी, इसलिए वो स्वीकार नहीं हो पाई। जब रिकॉर्ड पर अगले तारीख जो दी गई है उन्होंने कितने 9-10 अप्रैल की कुछ दिया है, तो वो जो तारीख उन्होंने दी है उस पर उस दिन रिकॉर्ड पर आ जाएगी, तो वो स्वीकार करती है नहीं स्वीकार करती है कोर्ट, ये तो कोर्ट के ऊपर ही डिपेंड करता है, लेकिन जनरली स्वीकार कर लेते हैं। हमें लगता है कि ये जो लॉबिंग हमारे देश में है उसने अपना काम कर लिया। अब वो बाबा रामदेव को जो डैमेज उनको पहुंचाना था वो पहुंच गया, जो केस फाइल करके और अपॉलजी मांग कर और ये करके वो करके। तो ये जो सामान्य एग्जीक्यूटिव प्रक्रिया, ये जो जुडिशियल प्रक्रिया है, इस प्रक्रिया में उसका अब ये मीडिया के माध्यम से वो फैला देंगे और तमाम कहना शुरू कर देंगे, देखो उन्होंने अगर माफी, वो गलत नहीं थे तो माफी मांग कैसे ली। और ये लॉबिंग जो आप पिक्चर दिखा रहे हैं, ये तो बड़े खिलाड़ी है ना आईएमए के, ये तो कन्वर्जन का प्लेटफॉर्म रहा। दिल्ली हाई कोर्ट ने, मुझे याद है 2-3 साल पहले इनको बुलाकर कहा था कि क्या आईएमए कन्वर्जन का प्लेटफॉर्म है, क्या आईएमए कन्वर्जन करवाएगा, आईएमए का प्रमुख कैसे देश भर में आह्वान कर सकता है और कह सकता है कि हिंदू देवी देवता बेकार है, आपको यीशु की शरण में आना पड़ेगा, कैसे कह सकता है? ये आईएमए अभी तक रिकॉर्ड में कई केसेस इनके खिलाफ दिल्ली हाई कोर्ट में फाइल हुए। दिल्ली हाई कोर्ट ने अनकंडीशनली इनको ऑर्डर दिया था और कहा था कि कोई व्यक्ति ऐसा नहीं हो सकता, इस प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल कन्वर्जन के लिए नहीं हो सकता, इस प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल देश के साथ गलत करने के लिए नहीं हो सकता। और उस आईएमए की पिटीशन इस समय चल रही है। हाँ, ये जरूर है कि उसको ऑर्डर किया था, अब आईएमए को भंग तो नहीं किया, एसोसिएशन तो जीवित है, एसोसिएशन जीवित है, किसके हाथ में खेल रही है वो इन्वेस्टिगेशन का हिस्सा है। लेकिन वो जो कंटेंट लाए उस कंटेंट में कोर्ट को लगा कि नहीं ये तो कंटेम्प्ट का प्रोसीडिंग है और ये वचन कैसे दे सकते हैं। तो वचन वही डॉक्टर देता है, ये सामान्य प्रक्रिया में है, आगे क्या कैसे कोर्ट सोचेगा वो तो अलग की बात है। लेकिन ये भी है कि आईएमए का जो रिकॉर्ड है वो बहुत अच्छा रिकॉर्ड नहीं है। आईएमए फार्मा कंपनियों की जो तरफ लेती है वो उनसे ही चलती है। इधर दूसरी तरफ आयुर्वेद सामने खड़ा है और अब तो बाबा रामदेव के आने के बाद बहुत सारी कंपनियां आयुर्वेद का प्रोडक्ट बना रही हैं और उस पर अब आयुर्वेदाचार्य भी इकट्ठे हो रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट की एक और पीछे ऑर्डर सुनिए, कुछ डॉक्टर सुप्रीम कोर्ट, कुछ वैद्य सुप्रीम कोर्ट पहुंचे, मामला नीचे से जाते जाते कहा, उन्होंने कहा कि साहब हम इस सेम हॉस्पिटल में काम करते हैं, दो डिपार्टमेंट है, एक एलोपैथिक का है, एक आयुर्वेद का है। हमारे 8 घंटे वो भी बैठते हैं, 8 घंटे हम भी बैठते हैं, मेरी सैलरी कम है, उनकी सैलरी ज्यादा क्यों है?
हम भी मेडिकल की डिग्री वही लेकर आए, उसी स्टेटस से लेकर आए, वो भी वही लेकर आए, केवल हम अलग विद्या लेकर आए, वो अलग विद्या लेकर आए। सुप्रीम कोर्ट ने उस पिटीशन को डिसमिस कर दिया और डिसमिस करते हुए कहा कि आप उनसे कंपेयर कैसे कर सकते हैं, उनको बहुत कुछ पढ़ना पड़ता है। मतलब आयुर्वेद,
अच्छा, आयुर्वेदिक वाले अनपढ़ लोग होते हैं, this is what they wanted to say.
हाँ, मतलब ये तो नहीं वो कह रहे, लेकिन वो कह रहे हैं कि आपकी विद्या और उनकी विद्या में बहुत फर्क है। आप
हाँ, तो सर विद्या तो विद्या ही है, उसको इस तरीके से कैसे नाप सकते हैं कि आपको ज्यादा पढ़ना पड़ता है, उनको कम पढ़ना पड़ता है। This is in fact मुझे लगता है कि आयुर्वेद में ज्यादा पढ़ना पड़ता है because facilities are less, they have to dig deeper and harder.
petitioner का, हाँ, मैं कह रहा हूँ ना कि आयुर्वेद में तो ये व्यवस्था है कि नब्ज हाथ में लेता है और पूरे शरीर की क्रिया बता देता है क्या चल रहा है। अब लेकिन कोर्ट ने नहीं माना, कोर्ट ने डिसमिस कर दिया। जबकि भारत के प्रधानमंत्री ने WHO को गुजरात में बुलाकर ट्रेडिशनल मेडिसिन की एविडेंशियरी वैल्यू निकालने के लिए एक सेंटर बनाया हुआ है। वो WHO के हेड आए थे जिनको तुलसी भाई नाम दिया गया था, उनको गुजरात में 10,000 करोड़ रुपया लगाया हमने उसमें, और उसका 20 साल की ऑपरेटिंग कॉस्ट हम देने को तैयार हैं। मतलब भारत देने को तैयार कि उसकी 20 साल की ऑपरेटिंग कॉस्ट हम देंगे पूरी। विश्व भर से आप ट्रेडिशनल मेडिसिन वालों को बुलाइए और हमारे पास रिसर्च करवाइए, हम प्लेटफॉर्म देंगे, हम खर्चा भी उठाएंगे। WHO केवल उसकी संरक्षण बॉडी होगी, WHO का सेंटर होगा, लेकिन खर्चा हम उठाएंगे पूरा। सिर्फ इसलिए क्योंकि भारत ट्रेडिशनल मेडिसिन का वर्ल्ड का सबसे बड़ा सेंटर है और ट्रेडिशनल मेडिसिन का जो इलाज है, हमारा मानना है भारतवास, मुझे नहीं लगता कि भारत के एक भी व्यक्ति का ऐसा मानना नहीं होगा कि ट्रेडिशनल मेडिसिन हमारी, जिसको आयुर्वेद कहते हैं, वो कहीं फेल हुई है। कोरोना के टाइम पर भी आप काढ़ा ही पिला रहे थे, कोई मेडिसिन नहीं थी। कोरोना के टाइम पर भी आप उसको एक्सरसाइज करवा रहे थे, स्वस्थ करवा रहे थे, लेकिन बिना मेडिसिन के करवा रहे थे। तो ये जो चल रहा है हमारे यहाँ, हमें लगता है कि अब बाबा रामदेव की अपॉलोजी स्वीकार होने के बाद उनको ये केस फाइट करना पड़ेगा और फाइट करके उसके कुछ परिणाम क्या निकलें, कैसे निकलें और उसका कुछ ना कुछ निर्णय हो, ये करना पड़ेगा। वैसे ये बहुत दूर नहीं रहा। अब जैसे ट्रेडिशनल मेडिसिन का जो WHO का प्रकल्प है वो अपने रिसर्च बेस्ड एविडेंस देना शुरू कर देगा, मतलब एविडेंसरी वैल्यू बढ़ने लगेगी, तो फिर ये सब सॉल्व होना शुरू हो जाएगा और फिर परिवर्तन आएगा। लेकिन फार्मा इंडस्ट्री जब तक लड़ रही है तब तक तो लड़ेंगी ही।
जब तक वो नहीं हो पा रहा, और उसमें भी कहो टांग अड़ा रहे हों कि भाई कैसे ये कंप्लीट ना हो पाए और ये सेंटर ना चले, ये भी संभव है कि वहां चल रहा हो। लेकिन CCPM अपने आप में बता रहा है कि भारत सरकार भी कितनी संजीदा है ट्रेडिशनल मेडिसिन को लेकर, और भारत सरकार कितनी संजीदा है फार्मा इंडस्ट्रियों की क्रुएलिटी को लेकर। जी
जी सर, तो यहाँ पे एक दो पॉइंट्स ऐड करना चाहूंगी। ये IMA कब से टूथपेस्ट और fair and lovely creams and mosquitoes वाली क्रीम्स और ये मेडिसिन ये सर्टिफाई करने का हक इन्हें कहाँ से मिल जाता है? और ये हमेशा लोगों को बेवकूफ बनाते रहे हैं, giving an impression that they are a government organisation. इनका गवर्नमेंट से कोई लेना देना नहीं है, ठगे चोर लोग हैं, मैं तो मुंह पे बोलती हूँ। किस बिना पर ये बल्ब को दे सकते हैं, चप्पल को दे सकते हैं? I mean, कौन से ऐसा प्रोडक्ट है एरिया का जहां पर इन्होंने इंडियन मेडिकल एसोसिएशन को इस्तेमाल कर कर पैसे ना बनाए हो? एंड there so many, आप मीडिया खोलकर देखिए, न्यूज़पेपर आप टाइप करिए, में प्राइवेट कंपनीज, आपको हजारों आर्टिकल्स मिल जाएंगे जिनका मेडिसिन से कोई लेना देना नहीं है, पर पैसे छापने के लिए इन्होंने उनको रिकग्निशन दे दी है। गवर्नमेंट के ऑर्गेनाइजेशन होने का धोखा, प्राइवेट कंपनीज को प्रमोट करने का, फार्मा लॉबीज के साथ हाथ मिलाने का, FMCG के पीछे पड़ने का, आयुर्वेदा के पीछे पड़ने का, होम्योपैथी के पीछे पड़ने का, इनको प्रॉब्लम है कि हम इनके लिए एक पंपिंग मशीन बन जाए जिसमें ये दवाइयां डालते रहे और अपनी क्या बोलते हैं वो ना पैसा छापने की मशीन को चलाते रहे। ये इनका बन गया है सबका।
बिल्कुल सही बात है। उसका कारण है क्योंकि गवर्नमेंट की बॉडी IMC है, इंडियन मेडिकल काउंसिल। अब वो इंडियन मेडिकल काउंसिल मुझे पता नहीं है कब बनी, लेकिन भारत सरकार का उपक्रम है जो ये रिकॉग्निशन देता है। IMA बहुत पहले से अंग्रेजों ने यहाँ पर बनाया था, जो उनकी फार्मा लॉबी रही होगी, तो वो चूंकि मार्केट में है इसलिए वो भ्रमित करते हैं कि इंडियन मेडिकल एसोसिएशन, वो इंडियन मेडिकल काउंसिल है, तो काउंसिल को एसोसिएशन से भ्रमित किया जाता है। हमें लगता है कि IMA का नाम भी भारत सरकार को बदलना चाहिए, ये कहते हुए कि भाई ये भारत सरकार का जो उपक्रम है, भारत सरकार की जो एजेंसी है, उसको कहीं ना कहीं सिमिलर होने के नाते भ्रमित करती है। लेकिन वो आज़ादी से पहले की है इसलिए अभी चल रहा है। हाँ, ये भी है कि वो प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन है, वो अपना पैसा पैदा करने का साधन कहीं ना कहीं ढूंढते हैं। जब आप सोचो, ये तो आप जो बता रहे हैं कि ये रिकॉग्निशन है, आप कन्वर्जन चला रहे थे उसके मंच से। भारत में कन्वर्जन उसके मंच से चल रहा था, इससे ज्यादा बुरा क्या कर सकते हैं? मतलब ये अब संप्रदाय भी रिकॉग्नाइज करेंगे।
<coughs> अब ये भी बताएंगे कि भारत में जो हिंदू है वो हिंदू इनएलिजिबल है, वो बेकार आदमी, मंच से भाषण देते हैं ये लोग, और ईसाइयत को स्वीकार कर लो तो ये सब फैसिलिटी देंगे। इससे ज्यादा बस्ट क्या कर सकते हैं, इससे ज्यादा रिकॉग्निशन क्या हो सकती है कि भगवान के दरबार में भी ये डी रिकॉग्नाइज करते हैं और उनको अपनी ईसाइयत को रिकॉग्नाइज करवा रहे हैं। बाकी जो इनके काम नहीं है, चूंकि ड्रग्स एंड मेडिसिन्स में ही आते हैं मॉस्किटो और ये सारे, तो भैया कुछ भी खोलकर अपना बेच रहे हैं। <clears throat> इसलिए आ रही है
जी सर, आज ये जो सुनवाई थी इस बेंच को हेड कर रहे थे सुप्रीम कोर्ट के justice Hima Kohli and Ahsanuddin Amanullah, Ahsanuddin Amanullah, okay. Also criticise Patanjali's managing director Acharya Balakrishnan. काफी अच्छे नाम है, चलिए कोई बात नहीं।
इस
सर इन्होंने आज लाइन पास करते हुए ऐसा लग रहा था इनको बड़ी खुशी हो रही थी एहसानुद्दीन जी को और कोहली जी को ये जजमेंट पे बात करते हुए। कहते हैं they directed the drugs and licence department to become party to the case.
नहीं ठीक है, ये देखो, ये जो इन्होंने किया ये तो अच्छा कर दिया, मेरा मानना है ये अच्छा कर दिया।
Drugs and licence department.
अभी पतंजलि का एक और केस चल रहा है, ड्रग्स एंड लाइसेंसिंग डिपार्टमेंट ने कहा कि साहब हमारे पास उनके लिए, इनके लिए नहीं, उनके लिए भी कोई हमारे पास बॉडी नहीं है, हमारे पास लाइसेंसिंग के लिए कोई अभी तक हम मैच्योर नहीं है। वो तो चल रहा है, वो चल रहा है। वो टूथपेस्ट का विषय एक आ गया था, उस पर इनको बुलाया गया था, तो इन्होंने कहा कि साहब अभी तक हमारे पास नहीं, लेकिन हमने इंस्ट्रक्शन जारी कर दिए, अब इस पर बहुत जल्दी रेगुलेशन बनाएंगे। ये जितना लाइसेंसिंग अथॉरिटी को घसीटेंगे उतना रेगुलेशन बनना शुरू हो जाएगा, रेगुलेशन बनना शुरू हो जाएगा तो ये जो केओटिक सिचुएशन है और यहाँ पर खेलने का अवसर है वो खेलना बंद हो जाएगा। तो मुझे लगता है उनको बुलाकर तो ठीक कर लिया। हाँ, ये ना कहीं ऑर्डर अगले में कर दें कि आप एक्शन लीजिए इनके खिलाफ, जबरदस्ती एक्शन लीजिए, नहीं तो आप भी कंटेम्प्ट करेंगे। ये अभी विषय देखना पड़ेगा कि वो आगे आगे किस स्टेज तक जाता है। उनको बुलाना, उनको सम्मान करना, उनको पार्टी बनाना, ये तो ठीक है। <clears throat>
Thank you so much sir for joining. ऐसा लग रहा है कि भारत को साधने के लिए, भारत की मार्केट एक्सप्लॉइट करने के लिए साम दाम दंड भेद और पता नहीं सुप्रीम कोर्ट कौन सी घुट्टी पीता है कि उनको ये टूथपेस्ट के एड और वो जो लेस का आता है, मेरे टूथपेस्ट में नमक है, जिसको पहले ये लोग पता नहीं क्या क्या बताते थे, और लेस जिसमें 30% तो हवा होती है, हॉर्लिक्स के ऐड आते थे कि उसमें सिर्फ 90% शुगर होती थी, वो सब नजर नहीं आते हैं। पर एक बंदा जो अच्छा काम कर रहा है, जो भारत को आयुर्वेद की तरफ, योगा की तरफ, मेडिटेशन की तरफ, अच्छी एक्सरसाइज की तरफ, अच्छी लाइफस्टाइल की तरफ इनकरेज कर रहे हैं, तो उनसे इन लोगों को मिर्ची लग रही है। सारे चोर लगता है इकट्ठे होकर बैठ गए हैं सर, मैं तो बहुत ब्लंटली बोलती हूँ। Thank you so much sir for joining. जाने से पहले सभी व्यूअर्स से रिक्वेस्ट है, please don't forget to like, subscribe and share. Sir का चैनल मैं लिंक में डाल दूंगी, so that you can follow sir also. Sir उस पर बहुत अच्छी लीगल ओपिनियंस देते हैं, must follow DK Dubey sir channel. इसी के साथ जय हिंद, जय श्री राम, हर हर महादेव।
हर हर महादेव।